नमस्कार मैं हूँ आयूशी और आप देख रहे हैं जनसत्ता इटली में इस समय कई सारे देशों के नेताओं का जमावड़ा लगा हुआ है अमारिका, फ्रांस, ब्रिटेन, भारत समेथ कई देशों के नेता जी सेविन के शिखर समेलन के लिए इटली पहुँचे हैं आपको बता दे इटली की पीएम मैलोनी ने सभी नेताओं का स्वागत बड़ी ही गर्म जोशी से किया बतादे की जी सविन में कनारा, फ्रांस, जर्मनी, इटली, जपान और अमारिका और ब्रिटेन शामिल है लेकिन भारत इस समेलन में आउट्रीच देश की रूप में शामिल हो रहा है जिसके लिए पीएम मोधी भी इटली पहुँच गए है नरेंद्र मोधी के तीसरी बार पीएम बनने के बाद ये पहली उनकी विदेश यात्रा है लेकिन पीएम मोधी के वहाँ पहुचने से पहले ही हिंदुस्तान की अलग चाप देखने को मिल रही है जब इटली की पीएम मैलोनी ने अपने महमानों का स्वागत हांडशेक से नहीं बलकि हाद जोड कर नमस्ते सिक्किया खैर इस सब के बीच ये देखना बहुत जरूरी हो जाता है कि G7 के शिकर सम्मेलन में भारत अपने ओर से किन मुद्दों को इस मंच पर उठाता है इसके पीएम मोदी ने इतली रवाना होने से पहले ही कहा था कि बैटक में आर्टिफिशल इंटेलिजेंस, उर्जा, अफ्रिका और भू मद्य सागर पर उनका फोकस रहेगा इसके साथ ही कयास लगाए जा रहे हैं कि पीएम मोदी इतली पहुँचे निताओं के साथ दुए पक्षिव बातचीत भी कर सकते हैं आपको बता रहे कि इतली में G7 का आयोजन ऐसे वक्त में हो रहा है जब दुनिया में दो-दो बड़े युद्ध चल रही है यही नहीं अमारिका और पश्चिमी देशों के साथ चीन की प्रतिसपर्धा भी तीखी हो रही है इस तरह इस सम्मेलन के दौरान कई वैश्रिक मुद्धों पर चर्चा होने की संभावना है जिन में रूस, चीन, यूक्रेन, इसराइल और अफ्रीका जैसे देशों से जुड़े मुद्धे शामिल है लेकिन बड़ी बात ये है कि जुनेता इतने गंभीर संकट के दौरान इटली में एक खटा हुए है उनकी साख और ताकत घर और बाहर दोनों जगर सवालों में है यूरोपिया यूनियन के चुनावों में हार से तम-तमाए एमानुल मेकरों ने फ्रांस में मद्य अवदी चुनाव का एलान किया है जिसमें उनकी पार्टी की हालत अच्छी नहीं बताई जा रहे है इसी तरह रिशी सुनक ने भी वक्त से पहले चुनाव करवाने का फैसला किया है सर्वे में दावा किया जा रहा है कि रिशी सुनक कुछ चुनावों में हार कमों देखना पड़ सकता है जर्मनी के ओलाव शोल्स की हालत भी अच्छी नहीं है पिछले हफते ही उनकी पार्टी को यूरोपिय संसक चुनाव में शिकस्त का सामना करना पड़ा जिसके बाद उनकी हटाय जाने की अटकले लगाई जा रहे है कनाडा में 9 साल तक प्रधानमंत्री रहे जस्तिन टूडो के भी भूत पूर्फ पीम होनी की भविश्वानी कनाडा में खुल कर की जा रहे है वहीं जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा की व्यक्तिगट रेटिंग सबसे खराब चल रहे है लेकिन इस सब के बीच सब की नजर जिस मुद्दे पर रहेगी वो होगा रूस और यूक्रेन का युद्ध इतली में पीम मैलोनी ने भरोसा जता आया है कि जसतरा G20 के टाइम पर भारत ने इन दोनों देशों के बीच मध्यस्ता का काम किया था वैसा ही इतली करने का प्रयास करेगा भाते प्रधानमंत्री को न्योता मिलना इस लिहाथ से भी बेहत खास है कि हिंदुस्तान दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है वहीं जब G7 लोकतंत्रिक देशों का एक संगटन है भारत में हुए आम चनावो में प्रधानमंत्री मोधी लगतार तीसरी बार जीते हैं इसी बैठक से पहले इटली की प्रधानमंत्री मेलोनी की पार्टी ब्रदर्स ओफ इटली को यूरोपियन यूनियन के चुनावो में बंपर जीत मिली है चुनावो में जीत के बाद मेलोनी G7 की सबसे लोकतिये नेताओं में एक के तौर पर उब्री हैं Z7 की बैठक लिए भारत को खास ने होता देकर उन्होंने दुनिया को एक बर फिर से भारत की ताकत का एहसास करवाया है भारत की बढ़ती साख का ही नतीजा है कि आज अमारिका और रूस दोनों भारत को अपने पाले में रखना चाहते हैं और खुलकर भारत के पधानमंतरी की तारीफ करते हैं तो दुनिया भर के नेताओन के साथ साथ भारत के रिष्टे इंडिया फर्स की नीधी पर बुने जा रहे हैं लेकिन फिलहाल भारत और अमारिका के रिष्तों में एक तरह का तनाफ देखने को मिल रहा है क्योंकि अमारिका खालिस्तानियों किर्पती नर्म रुख अपना रहा है अमारिका ने गुरुपतवन सिंग पन्नु के हत्या की नाकाम कोशश में जस तरह से भारत की खूफिया एजिंसी रौ का नाम लिया उससे दोनों देशों के रिष्टे जरूर प्रभावित हुए हैं जबकि सची है कि खालिस्तान समर्थक हिंदुस्तानी हितों को लगतार निशाना बना रहे हैं खैर इस बार की बैटक में रूस यूकरिन युद्ध का मुद्धा चाया रहेगा इस युद्ध में दुनिया के बड़े बड़े देशों की अर्थिववस्ता को हिला कर रख दिया है प्रदानमंत्री नरेन मोदी के संबंध पश्चीमी देशों के साथ साथ रूस के राश्पती पुतिन से भी अच्छे हैं लहाजा पश्चीमी देशों और खासकर इटली के लिए भारत की भूमी का एहम है ताकि G7 की इस बैटक में ऐसा कुछ समाधान निकला जा सके जिससे आयोजर सफल बन सके और अगर ऐसा होता है तो पूरे युरोप में मैलोनी का कद और बढ़ना तै है आपको बता दे फिलहाल G7 की अध्यक्षता इटली संभाल रहा है इससे पहले जापान ने हिरोशीमा में इसकी मेजबानी की थी और तब भी पीए मोधी को इस सम्मेलन के लिए बुलाया गया था G7 के इस पूरे मुद्धे पर क्या है आपकी रहा है हमें कॉमेंट सेक्षिन में ज़रू बताए साथी साथ देश और दुनिया की बागी खबरों के लिए देखते रहें चन सत्ता धन्यवाद